नमस्कार शिक्षार्थियों, मैं आशीष श्रीवास्तव आप सभी शिक्षार्थियों का NIOS के स्टूडियो में स्वागत करता हूँ। आज हम शिक्षार्थी केंद्रित बनाम अधिगम केंद्रित उपागम पर चर्चा करेंगे। शिक्षार्थियों शिक्षार्थी केंद्रित उपागम और अधिगम केंद्रित उपागम पर चर्चा करने से पहले आपको मैं थोड़ा पीछे ले जाना चाहूँगा, जब हम शिक्षक केंद्रित उपागम पर बात किया करते थे। शिक्षक केंद्रित उपागम में शिक्षक एक डोमिनेटिंग फॉर्म में होता था, तो जिसका दौर बहुत लंबा चला है। शिक्षा शिक्षक केंद्रित उपागम के बाद विषय वस्तु केंद्रित उपागम काफ़ी दिन हमारे बीच रहा शिक्षक अधिगम प्रक्रिया में, और फिर मनोवैज्ञानिकों ने शिक्षार्थी केंद्रित उपागम पर चर्चा की और शिक्षार्थी केंद्रित उपागम को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का केंद्र बनाया। तो शिक्षार्थियों, पहले हम शिक्षार्थी केंद्रित उपागम के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। शिक्षार्थी केंद्रित उपागम क्या है? शिक्षार्थी केंद्रित उपागम में शिक्षार्थी सभी शैक्षिक गतिविधियों के केंद्र में होता है। इसके अलावा शिक्षक की भूमिका केवल सुविधाएँ प्रदान करने की, उचित वातावरण के निर्माण की एवं अधिगम परिस्थितियों के निर्माण की होती है, और इस प्रक्रिया में शिक्षक उचित अधिगम परिस्थितियों के निर्माण में कुछ कार्य करता है। वे कार्य इस तरह से हैं। नंबर एक, स्वतंत्र चिंतन और जिज्ञासा को उद्दीप्त करता है। शिक्षक का दूसरा कार्य समस्या समाधान कौशल का विकास करना तथा तीसरा कार्य परियोजना के क्रियान्वयन की समझ का विकास करना है। चौथा कार्य है वह शिक्षार्थियों के मध्य स्व अधिगम का विकास करे एवं सृजनात्मक चिंतन एवं गतिविधियों का विकास करे। शिक्षार्थी केंद्रित उपागम में निम्नलिखित बिंदुओं पर विशेष ध्यान दिया जाता है। नंबर एक, शिक्षार्थी की विकास की अवस्थाओं पर, शिक्षार्थी की परिपक्वता पर और शिक्षार्थी के अनुसार अधिगम की रणनीतियों पर। चूँकि यह उपागम शिक्षार्थी केंद्रित है, इसलिए शिक्षक के लिए बहुत आवश्यक है कि वह शिक्षार्थी की विकास की अवस्थाओं के बारे में संपूर्ण ज्ञान रखे और उन विकास की अवस्थाओं के अनुरूप ही शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को निर्देशित करे। इसके अलावा शिक्षार्थी की परिपक्वता का ज्ञान भी उसके लिए आवश्यक है, क्योंकि उस परिपक्वता को आधार बनाकर ही वह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को निर्देशित कर सकता है। इसके अलावा शिक्षक शिक्षार्थी की क्षमताओं के अनुसार अधिगम की रणनीतियों को बनाने पर भी ध्यान देता है, क्योंकि उसमें क्षमता जो है उसकी पृष्ठभूमि में होती है। इन बिंदुओं के अलावा शिक्षक शिक्षार्थी के पूर्व ज्ञान और अनुभव, उसकी अभिरुचियां, उसके सामाजिक संदर्भ तथा शिक्षार्थी की सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के बारे में ज्ञान होना अपेक्षित है।
इसके अतिरिक्त शिक्षक शिक्षार्थी के स्वास्थ्य, उसके शारीरिक विकास, उसकी मानसिक क्षमताओं, उसका व्यक्तित्व, अधिगम की शैली, अभिप्रेरणा इत्यादि का ज्ञान भी उसके लिए अपेक्षित है। शिक्षार्थियों, जब यहाँ हम मानसिक क्षमताओं की बात कर रहे हैं तो इस संदर्भ में आपको गार्डनर का सिद्धांत या ध्यान रखना चाहिए, जिसमें वह कहते हैं कि किसी भी व्यक्ति में कुछ विशेष क्षमताएँ होती हैं और मूल रूप से गार्डनर ने सात क्षमताओं का जिक्र किया था। शिक्षार्थियों, अब हम अधिगम केंद्रित उपागम पर चर्चा करेंगे। अधिगम केंद्रित उपागम क्या है? इस उपागम पर चर्चा करने से पहले हम ये हमें ये समझ लेना ज़रूरी है कि अधिगम केंद्रित उपागम एक बहुत वृहद टर्म है, बहुत ही वृहद पद है, जिसके अंतर्गत शिक्षक भी आता है, छात्र भी आता है, प्रक्रिया भी आती है और यह एक ऐसा पद है जो अपने आप में संपूर्ण प्रक्रिया को समाहित करके रखता है। अधिगम केंद्रित उपागम का लक्ष्य अधिगम की प्रक्रिया पर होता है। इसका मुख्य उद्देश्य शिक्षार्थी के अधिगम से संबद्ध होता है। शिक्षार्थियों, यह बात आपको यहाँ समझना आवश्यक है कि यह मूल रूप से शिक्षार्थी केंद्रित ही है, लेकिन इस उपागम में शिक्षक को भी शामिल किया जाता है, क्योंकि वह भी कक्षा कक्ष की अधिगम परिस्थितियों का एक महत्वपूर्ण अंग होता है। शिक्षार्थी, ये जो हमारी तीन तरह की रही हैं, शिक्षक केंद्रित, विषय वस्तु केंद्रित, शिक्षार्थी केंद्रित, अधिगम केंद्रित, इन सारे विषयों पर कई प्रकार के शोध हुए हैं और उन शोधों के परिणामों से हमें यह स्पष्ट होता है कि अधिगम केंद्रित उपागम शिक्षार्थी की दक्षता एवं संपूर्ण जीवन काल के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इस कारण हमें अधिगम केंद्रित उपागम पर बल देना चाहिए और इसको कहीं ना कहीं हमें प्रक्रिया में लेकर के आना चाहिए। वेइमर एक मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने 2002 में कुछ बिंदु प्रतिपादित किए और ये जो बिंदु हैं ये अधिगम केंद्रित उपागम को महत्वपूर्ण बनाते हैं, अधिगम केंद्रित उपागम को एक शक्ति प्रदान करते हैं और इसको बहुत ही प्रभावी बनाते हैं। ये पाँच बिंदु ऐसे हैं। पहला बिंदु है विषय वस्तु की भूमिका। शिक्षार्थियों, ये बात समझ में आती है, अधिगम केंद्रित उपागम का मूल बिंदु है अधिगम और अधिगम में विषय वस्तु की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः अच्छे अधिगम के लिए विषय वस्तु का स्वरूप भी उसी प्रकार का होना चाहिए जिस प्रकार से हमने अपने लक्ष्य का निर्धारण किया है। दूसरा बिंदु वेइमर कहते हैं शिक्षक की भूमिका। शिक्षक की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण है। तीसरा बिंदु कहते हैं अधिगम के लिए दायित्व, और अधिगम के लिए जो दायित्व है ये शिक्षक का भी है, विषय वस्तु का भी है और छात्र का भी है। इसके अलावा चौथा बिंदु वो कहते हैं मूल्यांकन के उद्देश्य एवं प्रक्रिया जो है वो स्पष्ट हों, उनका एक पहले से ही परिभाषीकरण कर लिया जाए।
इसके अलावा पांचवी और महत्वपूर्ण बात कहते हैं, शक्ति का संतुलन। शक्ति का संतुलन होना चाहिए, जिसमें शिक्षक और छात्र दोनों के पास अपनी अपनी यथोचित शक्तियाँ मौजूद हों। शिक्षार्थियों, जैसा कि मैंने पहले भी कहा, अधिगम एक वृहत संकल्पना है जिसमें शिक्षार्थी, शिक्षक तथा अधिगम प्रक्रिया शामिल है। बीते समय में अधिगम इनपुट आधारित होती थी, जिसका ध्यान पाठ्यक्रम तथा विषय वस्तु पर हुआ करता था, किंतु आज अधिगम प्रदा आधारित है और अब हम इस तरह से पेडागॉगी से एंड्रागॉगी की तरफ परिवर्तित होते हुए ये दिखाई पड़ती है। अधिगम अब अर्जन से सृजन की तरफ रूपांतरित हो चुका है। अर्जन की तरफ हम अब बात नहीं करते हैं, अर्जन को हम डिस्कार्ड करते हैं और अर्जन से कहीं ना कहीं सृजन की तरफ हमारा रुख हो चुका है। राष्ट्रीय रूपरेखा पाठ्यचर्या 2005 भी ज्ञान के सृजन की बात करता है, जहां पर यह कहा जाता है कि हम ऐसे अवसर उपस्थित करें जहां से ज्ञान का सृजन कर सके। अधिगमकर्ता के साथ साथ उसके परिवेश, उसके सामाजिक संदर्भ, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि एवं भाषाई आधार पर उसे ज्ञान के निर्माण में उसकी सहभागिता की मांग करता है। यह एक बड़ा बदलाव है जो अधिगम की प्रक्रिया को समग्रता के साथ समझने का अवसर देता है। शिक्षार्थियों, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में ये स्पष्ट रूप से कहा गया है कि शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षा बनाई जाए। शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ भी समझाया गया, जिसमें वो कह रहे हैं कि शिक्षार्थियों के अनुभवों, उनके स्वरों और उनकी सक्रिय सहभागिता को प्राथमिकता देना ही शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षा बनाना है। लेकिन हमारी जो चर्चा का विषय है वो है शिक्षार्थी केंद्रित बनाम अधिगम केंद्रित। अगर आप अधिगम केंद्रित उपागम को देखें तो अधिगम केंद्रित उपागम में उपर्युक्त अनुभवों, जो अभी हमने बात कही कि शिक्षार्थी के अनुभवों, उनके स्वरों और उनकी सक्रिय सहभागिता को प्राथमिकता देना, तो अधिगम केंद्रित उपागम में इन अनुभवों के साथ साथ उन सभी उपायों को सम्मिलित किए जाने की संभावना है जिससे अधिगम को सुनिश्चित किया जा सके। कहने का तात्पर्य यह है कि अधिगम केंद्रित उपागम एक वृहत संकल्पना है जो शिक्षार्थी केंद्रित होते हुए अपने साथ साथ अन्य संभावनाएं भी रखती हैं ताकि शिक्षार्थियों की अधिगम को सुनिश्चित किया जा सके। अधिगम उनका मुख्य कंसर्न है। शिक्षार्थी ज्ञान का सृजन करे, इसके लिए आवश्यकता है कि पाठ्यचर्या, पाठ्यक्रम तथा पाठ्य पुस्तकें शिक्षक को सक्षम बनाएं ताकि वह शिक्षार्थी की प्रकृति तथा वातावरण के अनुरूप ज्ञान के सृजन के लिए कक्षीय अनुभव निर्मित कर सके। शिक्षार्थियों समझने की बात है, अगर हम विद्यार्थियों से यह प्रत्याशा रख रहे हैं कि वह ज्ञान का अर्जन करने के बजाय ज्ञान का सृजन करें, तो इस ज्ञान के सृजन के लिए हमें सबसे पहले अपने शिक्षकों को सक्षम बनाना होगा और शिक्षकों को सक्षम बनाने की ये प्रक्रिया पाठ्यचर्या, पाठ्यक्रम तथा पाठ्यपुस्तकों के पुनः उन्मुखीकरण से संबंधित है। अतः हमें शिक्षक को सक्षम बनाने के लिए इनका पुनः उन्मुखीकरण करना होगा। अधिगम केंद्रित उपागम को अगर हम देखें तो इस उपागम में शिक्षार्थी को केंद्र में रखकर अधिगम को समझने का अवसर देते हैं और कुछ उपागम हैं जो आप काफ़ी हद तक जानते भी होंगे, जिनको हम अधिगम केंद्रित उपागम कह सकते हैं। और अगर इन उपागमों का आप विश्लेषण करें तो आप ये पाएँगे ये सारे उपागम शिक्षक, शिक्षार्थी को केंद्र में रखकर अधिगम को समझने का अवसर देते हैं। पहला उदाहरण है समस्या आधारित अधिगम उपागम, दूसरा उदाहरण है परियोजना आधारित अधिगम उपागम, तीसरा उदाहरण है संरचनावादी अधिगम उपागम, चौथा उदाहरण है सहकारी अधिगम उपागम और पांचवा उदाहरण है सहयोगी अधिगम उपागम। इसमें आप बड़ी आसानी से समझ सकते हैं problem solving, project method, constructivist, cooperative और कोलेबोरेटिव तरह की उपागमों की बात कर रहे हैं। इन सभी उपागमों में शिक्षार्थी केंद्र में होता है और केंद्र में होने के बाद वह सक्रिय रूप से अपनी भूमिका अदा करता है और अधिगम का एक केंद्र बनता है। इन सारी पृष्ठभूमियों को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 ने, चूँकि यहाँ एक्सपेक्टेशन है, एक हमारी प्रत्याशा है कि हम अपने शिक्षक को सक्षम बनाएँ, क्योंकि जब तक हम शिक्षक को सक्षम नहीं बनाएँगे ज्ञान का सृजन करना मुश्किल काम होगा। ज्ञान का अगर हमें सृजन करवाना है तो अपने शिक्षक को हमें सक्षम बनाना होगा। इस बात को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा ने पाठ्यचर्या निर्माण के पाँच निर्देशक सिद्धांतों का प्रस्ताव रखा था। अगर इन प्रस्तावों को आप ध्यान से देखें तो इसमें आप देखेंगे कि अधिगम केंद्रित, शिक्षार्थी केंद्रित होने की तरफ का इशारा है। पहली बात है ज्ञान को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ना। दूसरा सिद्धांत है इनका पढ़ाई रटंत प्रणाली से मुक्त हो, यह सुनिश्चित करना। तीसरा सिद्धांत है पाठ्यचर्या का संवर्धन करना ताकि वह बच्चों को चहुमुखी विकास के अवसर मुहैया करवाए, बजाय इसके कि पाठ्य पुस्तक केंद्रित बनकर रह जाए। चौथा सिद्धांत है परीक्षा को अपेक्षाकृत अधिक लचीला बनाना और कक्षा की गतिविधियों से जोड़ना। और पांचवा सिद्धांत है एक ऐसी अधिभावी पहचान का विकास जिसमें प्रजातांत्रिक राज्य व्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रीय चिंताएँ समाहित हों। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के इन पाँच सिद्धांतों से यह स्पष्ट है कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षार्थी को संदर्भ में रखकर पूरी प्रक्रिया को अधिगम केंद्रित बनाने की तरफ कोशिश की गई। अधिगम केंद्रित बनाने के लिए पूर्व के सारे अनुभवों को ध्यान में रखते हुए, चूँकि यह एक बृहत टर्म है, इसके अंतर्गत शिक्षक भी है, विषय वस्तु भी है, पाठ्यचर्या भी है, शिक्षार्थी भी है, अधिगम की प्रक्रियाएँ भी हैं, तो अधिगम केंद्रित बनाने की तरफ हम अब अग्रसर हैं। और इस तरफ अग्रसर होते हुए हम ये देखते हैं, जो हमने पहले भी चर्चा करी है कि अधिगम केंद्रित उपागम, जो मुख्य उपागम हमने चर्चा करी थी, समस्या आधारित अधिगम उपागम, परियोजना आधारित अधिगम उपागम, संरचनावादी उपागम, सहकारी उपागम और सहयोगी उपागम। शिक्षार्थियों, इन उपागमों का विस्तृत अध्ययन आपके लिए आवश्यक है, जिसमें आप ये भली भांति देख सकते हैं कि इन सारे उपागमों में शिक्षार्थी को केंद्र में रखकर और अधिगम की तरफ इनका बल है। जैसे एक उदाहरण के रूप में आपसे कहूँ कि समस्या आधारित अधिगम उपागम में छात्र शिक्षार्थी अपनी समस्या की पहचान करते हैं, उन समस्या की पहचान के बाद उन समस्याओं से संबंधित परिकल्पनाएं बनाते हैं, उन परिकल्पनाओं के साथ साथ आंकड़ों का संग्रहण करते हैं, आंकड़ों का विश्लेषण करते हैं और परिणाम तक पहुंचते हैं। समस्या जो पहचानी जा रही है वो या तो छात्र भी पहचान रहे हैं या शिक्षक उनकी मदद कर रहा है समस्या को पहचानने में। तो ये जो पहचानी हुई समस्या किस पहचान से लेकर परिणाम तक पहुंचने की प्रक्रिया में हमारा जो छात्र है, जो शिक्षार्थी है, वो पूरी तरह से सक्रिय है, केंद्र में है, उसका जो अधिगम है वो अधिगम बहुत ही प्रभावी है। परियोजना आधारित अधिगम में भी आपको अंदाजा होगा, परियोजना आधारित अधिगम में हम एक परियोजना का की कल्पना करते हैं, उसको यथार्थ रूप देते हैं, उस पर काम करते हैं, आंकड़ों का विश्लेषण करते हैं और अंत में परियोजना को सफलतापूर्वक संपूर्ण करते हैं। संरचनावादी उपागम का जो आधार है वो पूरी तरह से यही है, शिक्षार्थी अपने ज्ञान का सृजन करे। सहकारी अधिगम उपागम में आप देखेंगे कि एक समूह में छात्र काम करता है, समूह के जो लक्ष्य हैं उन लक्ष्यों के परिप्रेक्ष्य में समूह के प्रत्येक सदस्य के वैयक्तिक लक्ष्य तय किए जाते हैं और प्रत्येक सदस्य अपने वैयक्तिक लक्ष्यों को तय करता हुआ, प्राप्त करता हुआ समूह के लक्ष्यों को प्राप्त करता है। और इसी तरह से इसका जो सहयोगी अधिगम उपागम है उसमें भी छोटे-छोटे समूहों में काम करते हुए वो अपनी अधिगम को सक्रिय रूप से प्राप्त करते हैं और प्रभावी रूप से प्राप्त करते हैं। धन्यवाद।